नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह की इस वीडियो में ऐसी सूचनाएं होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में विद्यार्थी जीवन से संबंधित कौन-कौन सी सूचना है। तो वीडियो को जल्दी से लाइक करते हैं, शेयर करते हैं और जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब न किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को भी इसी प्रकार की ऑथेंटिक अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। चलिए शुरू करते हैं और सबसे पहले बात कर लेते हैं बासठ हजार प्राथमिक शिक्षक भर्ती। हिंदुस्तान समाचार पत्र है और लिखा है, लाखों बेरोजगार शिक्षक साथी खोज रही है सरकार, जबकि उत्तर प्रदेश में तिरसठ हजार से अधिक शिक्षकों के पद खाली हैं। लोगों के सहयोग से शिक्षण स्तर सुधारेंगे और शिक्षक साथी के चयन के विज्ञापन की तैयारी है। वृद्ध शिक्षकों की नियुक्ति होगी, जो रिटायर शिक्षक है उनको रखा जाएगा, जबकि बहुत सारे युवा बेरोजगार हैं। लिखा है ऐसे समय में जबकि लाखों प्रशिक्षित बेरोजगार नौकरी के लिए सड़क की ठोकरें खा रहे हैं, वहीं दूसरी ओर सरकार शिक्षक साथी के रूप में सेवानिवृत्त हो चुके स्वयंसेवी लोगों को खोज रही है। परिषदीय प्राथमिक एवं उच्च प्राथमिक स्कूलों में पिछली बार लगभग चार साल पहले पाँच दिसंबर 2018 को उनहत्तर हजार सहायक अध्यापकों की भर्ती के लिए शासनादेश जारी हुआ था। चार साल कंप्लीट हो चुके हैं पिछली शिक्षक भर्ती के विज्ञापन को लेकर के। उसके बाद बेरोजगार अभ्यर्थी लगातार शिक्षक भर्ती की मांग कर रहे हैं। विधानसभा चुनावों से पहले भी सरकार ने कहा था कि सहायक अध्यापकों के सोलह हजार यानी कि सोलह लिखा हुआ सत्रह की बात कही गई थी, सत्रह हजार से अधिक पदों पर भर्ती की घोषणा की थी, लेकिन भर्ती शुरू नहीं हो सकी। इस सत्र में अभियान चला करके कक्षा एक से लेकर के आठ तक में बच्चों को दाखिला कराया गया है और यानी कि जो एडमिशन हुए हैं, नए एडमिशन प्राथमिक विद्यालयों में, वो इस बार रिकॉर्ड हुए हैं। लिखा है डेढ़ लाख से अधिक परिषदीय स्कूलों में तकरीबन दो करोड़ बच्चों का प्रवेश हुआ है, इसलिए शिक्षकों की संख्या बढ़नी चाहिए, लेकिन शिक्षक भर्ती की कोई भी चर्चा शासन में नहीं है। जबकि सरकार ने स्वयं विधानसभा में स्वीकार किया है कि ग्रामीण क्षेत्र के स्कूलों में इक्यावन हज़ार एक सौ बारह और नगर क्षेत्र में बारह हज़ार एक सौ उनचास पद खाली हैं और इसी के लिए इक्यावन हज़ार पदों के लिए ज्ञापन सुप्रीम कोर्ट में सरकार ने हलफनामा भी दिया था, जब उनहत्तर हज़ार कट ऑफ का मामला सुप्रीम कोर्ट में चल रहा था कि हमको कट ऑफ लगाने दीजिए और जो शिक्षा मित्र हैं उनके लिए हम एक नई भर्ती निकालेंगे, हमारे पास इक्यावन हज़ार एक सौ बारह पद रिक्त हैं। समझ में नहीं आ रहा कि आखिरकार सरकार प्राथमिक शिक्षक भर्ती से इतना ज़्यादा बच क्यों रही है। आज के समाचार पत्रों में जो अगली सूचना है वो है आईटीआई में इकतीस तारीख को रोजगार मेला लगा हुआ है। अलीगंज स्थित राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान में इकतीस अक्टूबर को सुबह दस बजे से अप्रेंटिसशिप व रोजगार मेले का आयोजन होगा। अभ्यर्थियों को लखनऊ, बहराइच, राजस्थान, बलरामपुर और हमीरपुर में कार्य करने का अवसर मिलेगा। प्रधानाचार्य आर एन त्रिपाठी ने बताया कि हाई स्कूल व इंटर उत्तीर्ण आईटीआई व कौशल विकास से प्रशिक्षण प्राप्त अभ्यर्थी इसमें प्रतिभाग कर सकते हैं। ट्रेनिंग, काउंसलिंग एवं प्लेसमेंट अधिकारी एम ए खान ने बताया कि Anand Motors Agencies, Hindustan Unilever, Motherson Sumi System India और Shri Ram life insurance, S B I, बहुत सारी कंपनियों के यहाँ पर नाम लिखी हैं जहाँ पर विद्यार्थियों को काम करने का मौका मिलेगा।
करीब 500 से अधिक अभ्यर्थियों के चयन नौ हज़ार पाँच सौ रुपये से लेकर के अठारह हज़ार रुपये प्रति माह पर किया जाएगा। अगली सूचना है टीजीटी और पीजीटी की। लिखा है शिक्षक भर्ती के लिए सीएम एवं शिक्षा मंत्री को दिया ज्ञापन। इसके बारे में मैंने परसों ही वीडियो बनाया था। ये परसों की न्यूज़ है जो आज के समाचार पत्रों में आई है, चूँकि बीच में छुट्टी वगैरह रही है, जो भी चीज़ें रही हों। और प्रयागराज से जब विद्यार्थी गए थे, जो शिक्षा मंत्री हैं उनसे मिले थे, जो डिप्टी सीएम उनसे मिले थे और जो सीएम के सचिव वगैरह थे उनसे मिले थे। तो उसके बारे में यहाँ पर जानकारी दी गई है। लिखा है एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती शीघ्र शुरू करने और माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के गठन की मांग को लेकर के प्रयागराज से प्रतियोगियों के प्रतिनिधिमंडल ने लखनऊ जाकर के सीएम और शिक्षा मंत्री को संबोधित ज्ञापन सौंपा। शीतला प्रसाद ओझा के नेतृत्व में छात्रों के प्रतिनिधिमंडल ने सीएम योगी आदित्यनाथ के निजी सचिव विमल कुमार त्रिपाठी और माध्यमिक शिक्षा मंत्री गुलाब देवी से मिलकर के उन्हें ज्ञापन दिया था। छात्रों को आश्वस्त किया गया कि जल्द ही इनकी मांगें पूरी कर ली जाएंगी। एलटी के बारे में ये कहा गया था, गया था शिक्षा मंत्री महोदय की तरफ से कि 20 नवंबर के पहले पहले आर्थिक विवाद समाप्त कर दिया जाएगा। और टीजीटी के बारे में कहा गया था कि इसके बारे में बहुत शीघ्र से शीघ्र आपको चयन बोर्ड का गठन देखने को मिलेगा। लगातार इस पर शासन स्तर पर काम हो रहा है, सदस्य बहुत जल्दी भेजे जाएंगे। तो इन दोनों बातों को लेकर के आश्वासन दिया गया है। और यही बात जो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं उनके जो निजी सचिव विमल कुमार त्रिपाठी, तो उन्होंने भी यही बात कही थी। फीस वृद्धि के खिलाफ बावनवें दिन भी प्रयागराज में अनशन जारी रहा है। और अगली जो सूचना है वो है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की पीसीएस परिणाम को लेकर के भी कुछ सूचनाएं हैं कि इस बार काफ़ी विविधताएं देखने को मिली हैं। इस बार काफ़ी सारे छात्र हिंदी माध्यम के भी चयनित हुए हैं और बहुत सारे जो छात्र हैं वो ग्रामीण पृष्ठभूमि के भी चयनित हुए हैं और प्रयागराज के भी बहुत सारे छात्र इस बार देखने को मिले हैं जो सूची आई है। वही यहाँ पर लिखा है, कुछ छात्रों के नाम लिखे हैं जो किसान परिवारों के हैं और जो चयनित हुए हैं। अलग अलग किसान परिवार के दो बेटों ने पैरों से दिव्यांग होकर के भी हार नहीं मानी। ये सूचना इसलिए दी जा रही है ताकि आप ये सोच सकें कि पीसीएस सिविल की जो तैयारी होती है वो बहुत ज़्यादा महंगी नहीं होती है और समस्याओं से ज़्यादा भारी दृढ़ इच्छा शक्ति होती है जिसके द्वारा विद्यार्थी चयनित होते हैं। और यहाँ पर लिखा कि एटा के पीतम सिंह एवं प्रतापगढ़ के श्याम शंकर ने हॉस्टल में साथ रहकर के प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी की और पीसीएस 2021 में दोनों सब रजिस्ट्रार के पद पर चयनित हुए हैं। ऐसे ये दोनों लोग नहीं हैं, केवल श्याम शंकर और पीतम सिंह, ऐसे बहुत सारे छात्र इस बार देखने को मिले हैं। इसलिए आपके पास अगर संसाधन है या समस्याओं का अभाव है तो इस पर आप बिल्कुल मत जाएं, आप लगातार तैयारी करते रहें, सफलता अवश्य मिलती है। अगली जो सूचना है वो भी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ही है। उत्तर कुंजी के लिए कोर्ट पहुंच गए अभ्यर्थी, यही परीक्षा के अभ्यर्थियों ने दाखिल की याचिका स्क्रीनिंग में सिर्फ ढाई फीसदी सफल किए गए हैं।
और सम्मिलित राज्य अभियंत्रण सेवा परीक्षा के तहत सहायक अभियंता भर्ती एई परीक्षा की उत्तर कुंजी जारी न किए जाने पर अभ्यर्थियों ने उच्च न्यायालय में याचिका दाखिल की है। इसकी स्क्रीनिंग परीक्षा 29 मई 2022 को हुई थी और लिखित परीक्षा का परिणाम भी आ चुका है। इन दिनों इंटरव्यू चल रहा है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने सम्मिलित राज्य अभियंत्रण सेवा के तहत सहायक अभियंता के दो सौ तिरासी पदों पर भर्ती की प्रक्रिया 13 अगस्त 2021 को शुरू की गई थी और इसके लिए बानवे हज़ार सात सौ सत्तासी अभ्यर्थियों ने रजिस्ट्रेशन करवाया। अगली सुनवाई 14 नवंबर को होनी है। आयोग ने मामले के लिए दो हफ्ते का समय मांगा है। दो महीना पहले ही ssc ने विज्ञापन जारी कर दिया है ssc कांस्टेबल gd का, और इसकी आवेदन कल से ही शुरू हो गए हैं। कल देर रात को मैंने इसके बारे में विस्तृत वीडियो भी बनाया था। लिखा है, कर्मचारी चयन आयोग ने केंद्रीय अर्धसैनिक बलों एसएसएफ और असम राइफल्स में राइफलमैन और नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो एग्जामिनेशन में सिपाही के पदों पर भर्ती के लिए आधिकारिक तौर पर ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। जो उम्मीदवार इन पदों पर आवेदन करना चाहते हैं वे बता दें कि आवेदन प्रक्रिया आज से शुरू हो गई। आज का मतलब कल, और ये 27 अक्टूबर से लेकर के 30 नवंबर तक आवेदन शुरू। ये विस्तृत जो नोटिफिकेशन है आपको ssc की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप तारीखें वगैरह देख सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर ये तारीखें हैं, 27 अक्टूबर से इसके आवेदन शुरू हो रहे हैं। 30 तारीख इसकी लास्ट डेट रखी गई है। जनवरी में इसकी परीक्षा होनी है। परीक्षा ये चयन प्रक्रिया के बारे में भी जानकारी दी गई है। पदों की संख्या यहाँ पर ये साफ साफ लिखा हुआ है कि बीएसएफ के कितने पद हैं, यहाँ पर सीआईएसएफ के कितने पद हैं, सीआरपीएफ के कितने पद हैं। टोटल पदों की जो संख्या चौबीस हज़ार तीन सौ उनहत्तर बताई गई है और ये टेंटेटिव है, वैकेंसी घट बढ़ सकती है। ये देखिए संभावित संभावित वैकेंसी चौबीस सौ चौबीस हज़ार के आसपास है और एज लिमिट बताई गई है अठारह से तेईस साल तक की एज है, कम से कम अठारह ज़्यादा से ज़्यादा तेईस। और इसकी जो गणना है उसके बारे में भी जानकारी दी गई है कि एक जनवरी 2023 से गणना की जाएगी। और यहाँ पर एससी एसटी को एज में पाँच साल की छूट, ओबीसी को तीन साल की छूट, एक्स सर्विसमैन को तीन साल की छूट दी गई है और एक्स सर्विसमैन किसे कहा जाएगा उसके बारे में जानकारी दी गई है। इस नोटिफिकेशन में योग्यता की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ कि योग्यता इन विद्यार्थियों के लिए केवल हाई स्कूल मैट्रिकुलेशन योग्यता रखी गई है। और ये जो चयन की जो प्रक्रिया है, ये देखिए मैट्रिकुलेशन यहाँ पर लिखा हुआ है, टेंथ पास विद्यार्थी होना चाहिए, ये समकक्ष के बारे में भी जानकारी दी गई है। और सौ रुपये का फॉर्म है, चयन प्रक्रिया इसकी होती है, एक रिटन टेस्ट होगा और इसमें पीएसटी भी होता है, फिजिकल भी होता है और मेडिकल होता है, तीन चीज़ें होती हैं। उसके बाद विद्यार्थियों को चयनित कर लिया जाता है। ये सिलेबस है जो परीक्षा में पूछा जाएगा, जिसे आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पर सौ क्वेश्चन, बीस बीस बीस, अस्सी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पीईटी फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट जो होगा उसके बारे में भी जानकारी दी गई है कि मेल को कितना दौड़ना है, रेस के बारे में जानकारी यहाँ पर दी गई है। पाँच किलोमीटर की दौड़ लगानी है चौबीस मिनट में, फीमेल्स को, को एक दशमलव छः किलोमीटर की दौड़ लगानी है साढ़े आठ मिनट में। अंतिम सूचना बीएड को लेकर की है। बीएड से विद्यार्थियों का इंटरेस्ट समाप्त हो गया है और विद्यार्थी एडमिशन नहीं ले रहे हैं। यहाँ पर लिखा बीएड काउंसलिंग के चौथे चरण के लिए सीट अलॉटमेंट आज होगा।
बीएड काउंसलिंग के चौथे चरण में लगभग पैंतीस हज़ार विद्यार्थियों ने हिस्सा लिया है। शुक्रवार को सीटों का अलॉटमेंट हो जाएगा। उसके एक सप्ताह तक रुहेलखंड विश्वविद्यालय खाली और भरी सीटों का रिकॉर्ड तैयार करेगा और इसी के मुताबिक विद्यार्थियों को सात नवंबर से शुरू होने जा रही पूल काउंसलिंग के लिए बुलाया जाएगा। रुहेलखंड विश्वविद्यालय की ओर से बीएड की काउंसलिंग का पहला चरण तीस सितंबर से शुरू हुआ था और लिखा कि चौथे चरण की काउंसलिंग में तक विद्यार्थियों ने इसमें कोई अधिक रुचि नहीं दिखाई। यही कारण रहा कि लगभग एक लाख दस हज़ार विद्यार्थी ही काउंसलिंग में शामिल हो पाए, जबकि चार लाख रैंक तक के विद्यार्थियों को बुलाया गया था। चार लाख में केवल एक लाख दस हज़ार यहाँ पर आए। विश्वविद्यालय इसके कारण तलाश रहा है। अब चौथा चरण भी पूरा होने के बाद पूल काउंसलिंग की तैयारी है, तो कारण मुझसे पूछें, मैं बताऊंगा। इसके कारण मैंने कल भी बताया था कि कारण यही है कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी नहीं हो रहा है, चार साल से भर्ती नहीं आई है। और दूसरा कारण ये है कि जो कोर्ट में मामला चल रहा है, बीएड प्राथमिक में रहेगा या नहीं, नहीं रहेगा, ती, दो कारण हो गए। और तीसरा कारण ये है कि विद्यार्थी इंतजार कर रहे हैं कि एक साल वाला जब बीएड होगा तब करा जाएगा, दो साल क्यों खर्च किए जाएं। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।